जय हिंद दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको UPSC IAS IPS 2021 के बारे में सात महत्वपूर्ण पॉइंट बताऊंगा। जो लोग यह फॉर्म भर चुके हैं उनके लिए इस वीडियो में तीन महत्वपूर्ण पॉइंट है और एक पॉइंट तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और जो स्टूडेंट अभी तक फॉर्म नहीं भरे हैं लेकिन फॉर्म भरने के लिए सोच रहे हैं उनके लिए ये सभी पॉइंट बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किन किन स्टूडेंट को फॉर्म फीस नहीं देनी होगी, एग्जाम सेंटर के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें, इस बार पोस्ट कितनी है, एज के बारे में और जो लोग फाइनल ईयर में हैं उनके बारे में, और लास्ट पॉइंट है कि अगर फॉर्म फिल करते समय कुछ मिस्टेक हो जाए तो उसे कैसे सही कर सकते हैं। इस वीडियो में हम इन्हीं टॉपिक से रिलेटेड बात करेंगे। कौन कौन सी बुक लेनी चाहिए, कौन सी बुक आप लोगों के लिए बेस्ट होगी और कहां से ये बुक खरीदें, इसकी वीडियो भी आ जाएगी। तो जैसा कि आप जानते होंगे UPSC IAS IPS form 4 मार्च को आया है और फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 24 मार्च शाम 6 बजे तक है। और इस फॉर्म की एप्लीकेशन फीस या फॉर्म फीस फीमेल कैंडिडेट यानी लड़कियों के लिए जीरो रुपए और एस सी स्टूडेंट के लिए भी जीरो रुपए है, लेकिन जनरल और ओबीसी में आने वाले स्टूडेंट के लिए फीस सौ रुपए है। अब एग्जाम सेंटर की बात करें तो प्रीलिम्स एग्जाम देने के लिए इंडिया में लगभग तिहत्तर एग्जाम सेंटर हैं। उसमें से चेन्नई, दिसपुर, कोलकाता, नागपुर के अलावा सभी एग्जाम सेंटर में सीटें सीमित होती हैं। जैसे गोरखपुर, इलाहाबाद, दिल्ली, इन सभी एग्जाम सेंटर में सीटें सीमित होती हैं। तो आपको अपने नज़दीकी एग्जाम सेंटर पाने के लिए फॉर्म को पहले भरना चाहिए। अगर आप बाद में फॉर्म भरेंगे तो आपको वह एग्जाम सेंटर मिलने की संभावना कम हो जाती है। तो आप लोग फॉर्म जल्दी से जल्दी भर लें। और जो लोग प्री एग्जाम क्लियर कर लेते हैं वही मेंस एग्जाम तक जाते हैं, इसीलिए मेंस में कुल 24 एग्जाम सेंटर हैं। और अगला पॉइंट अगर हम पोस्ट की बात करें तो कुल पोस्ट 712 हैं, जिसमें से 22 पोस्ट केवल विकलांग के लिए हैं। अब हम अगले पॉइंट एज लिमिट की बात कर लेते हैं। तो अगर आपकी मिनिमम एज अभी कम है लेकिन अगर आप 1 अगस्त 2021 तक भी 21 साल के हो जा रहे हैं तो आप यह फॉर्म भर सकते हैं। और मैक्सिमम एज 32 ईयर है, जिसमें ओबीसी को 3 साल और एससी एसटी को 5 साल की छूट भी दी जाती है। कई लोग मुझे अपना डेट ऑफ बर्थ भेज रहे थे कि आप देखकर बताइए कि मेरी एज अभी हुई है या नहीं। अब वे लोग भी अपना खुद से ही देख सकते हैं। और कई लोग पूछ रहे थे कि हम फाइनल ईयर में हैं तो क्या हम फॉर्म भर सकते हैं, तो जी हाँ, अगर आप ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में हैं तो ये फॉर्म भर सकते हैं। और अब बात करते हैं कि अगर फॉर्म गलत हो जाए तो क्या करें। वैसे तो आपको बहुत ही ध्यान से फॉर्म फिल करना चाहिए, फिर भी अगर फॉर्म फिल करते समय कोई मिस्टेक हो ही जाए तो आपको उसे सुधारने का मौका तो नहीं मिलता, लेकिन आप दोबारा फिर से फॉर्म फिल कर सकते हैं। जब आप दोबारा फॉर्म फिल करेंगे तो आपका पहले वाला फिल किया हुआ फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा और नया वाला फॉर्म ही मान्य होगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और अगली वीडियो बुक लिस्ट पर आएगी।